Hello students! कक्षा 8 हिंदी का पहला पार्ट ध्वनी इसमें हम आपको प्रश्ण और उत्तर लिखा रहे थे और अब हम आगे के प्रश्ण उत्तर आपको लिखाने जा रहे हैं भासा की बात का पहला प्रश्ण भासा की बात इसका पहला प्रश्ण है निम्न लिखित निम्न लिखित पुनरावरत यहाँ पे इस सब्द आया है पुनरावरत यानि एक सब्द की दो बार आवरत यानि एक सब्द की दो बार बोला जाना पुनरावरत सब्द का वाक्यों में वाक्यों में रयोग किजिए और यह सब दें बातों बातों में बातों बातों में रह रह कर लाल लाल सुबह सुबह रातों रात और घड़ी घड़ी तो इन सब्दों के हमें क्या करने हैं? वाक्यों में प्रयोग करने हैं नेमने लिखित पुनरावरत सब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए बातों बातों में रह रह कर लाल लाल सुबह सुबह रातों रात और घड़ी घड़ी इसका उत्तर है तो पहला है हमारा बातों बातों में बातों बातों में इसका हमें क्या करना है? वाक्यों में प्रयोग करना है तो बातों बातों में वह बाजार से जरूरी सामान लाना भूल गया तो बातों बातों से जो वाक्यों की प्रयोग बना बातों बातों में वह बाजार से जरूरी सामान लाना भूल गया अगला है रह रहकर रह रहकर इसका वाक्यों की प्रयोग होगा कल रात से रह रहकर बारिश हो रही है कल रात से रह रहकर बारिश हो रही है अगला है लाल लाल सूरी की किरने सुबह की समय सुबह की समय लाल लाल प्रतीत होती है तो लाल लाल का जो वाक्यों की प्रयोग है सुरी की किरने सुबह की समय लाल लाल प्रतीत होती है अगला है सुबह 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 दादा जी सुबह सुबह सेर पर निकलते हैं हैं सुबह सुबह का वाक्यों प्रयोग है दादा जी सुबह सुबह सेर पर निकलते हैं अगला है रातों रात रातों रात इश्वर की क्रपा से रमेश रातों रात अमीर बन गया रातों रात का जो वाक्यों प्रयोग है इश्वर की क्रपा से रमेश रातों रात अमीर बन गया अगला है घड़ी घड़ी सिक्षक द्वारा छात्रों को घड़ी घड़ी पढ़ाई में ध्यान लगाने के लिए पढ़ाई में ध्यान लगाने के लिए तोका गया तोका गया या डांटा गया तो घड़ी घड़ी सिक्षक द्वारा छात्रों को घड़ी घड़ी पढ़ाई में ध्यान लगाने के लिए तोका गया तो यहाँ पे यह पुन्रावर्जो सब्द थे उनके वाक्यों में प्रियोग आपको करा दिये गए हैं आप इनको ध्यान से देखिए और इसको समझिए और इसके बाद इनको कॉपी में नोट कीजिए और यहाँ पे आपका यह पहला पार्ट समाप्त होता है इसके बाद हम आपको अगला पार्ट करा रहे हैं और उसके प्रश्ने और उत्तर आपको लिखा रहे हैं पार्ठ दो हम आगे बढ़ते हैं पार्ठ दो में लाख की चूड़िया अगला पार्ठ है हमारा पार्ठ दो पार्ठ दो लाख की चूड़िया लाख की चूड़िया पार्ठ दो इसके प्रश्ण रुतर आपको कॉपी में करा रहे हैं इसका पहला प्रश्ण है बजपन में लेखक अपने मामा के गाउं चाउ से यानी रुची से चाउ से क्यों जाता था क्यों जाता था और बदलू को बदलू को बदलू मामा बदलू मामा न कहकर न कहकर बदलू काका क्यों कहता था क्यों कहता था तो हमारा पहला प्रश्ण है बजपन में लेखक अपने मामा के गाउं चाउ से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहता था ध्यान से आप प्रश्ण को देखिए और इसको कॉपी में नोट कीजिए इसका उत्तर है बजपन में लेखक बजपन में लेखक अपने मामा के गाउं अपने मामा के गाउं चाउ से इसलिए जाता था क्यों की लेखक क्यों की लेखक के मामा लेखक के मामा गाउं में लाक की चोड़िया गाउं में लाक की चोड़ियां बनाने वाला का रिगर बदलू रहता था बदलू रहता था लेखक को लेखक को बदलू काका से अधिक लगाउ था बदलू काका से अधिक लगाउ था वह लेखक को बच्चा जो है इस कहानी का लेखक भी है वह लेखक को लाक की संदर गोलियां बना कर देता था गाउं के सभी लोग बदलू को बदलू को बदलू काका बदलू काका बुलाते थे इस कारण लेखक इस कारण बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू मामा न कहकर बदलू काका बदलू काका बदलू काका कहता था था तो यहां पर इसका उत्तर फिर से हम समझ लेते हैं बदलू में बदलू में लेखक अपने मामा के गाउं चाव से इसलिए जाता था क्योंकि लेखक के मामा गाउं में लाख की चूडियां बनाने वाला कारिगर बदलू रहता था लेखक को बदलू काका से अधिक लगाव था वह लेखक को लाख की सुन्दर गोलियां बना कर देता था गाउं के सभी लोग बदलू को बदलू काका कहकर बदलू काका बुलाते थे इस कारण लेखक भी बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहता था ध्यान से इस केप्तर को देखे और उसको कौपी में नोट करेंगे इसके बाद हमारा आगला प्रश्ण है वस्तु में विनिमाई क्या है? वस्तु विनिमाई क्या है? विनिमाई क्या है? विनिमाई क्या है? वस्तु विनिमाई क्या है? प्राचलित पद्यती क्या है पद्यती क्या है तो यहाँ पे वस्तुवी निमाई क्या है यहाँ पे अर्थसास्त्र एकोनोमिक्स में बताया जाता है वस्तुवी निमाई क्या है विनिमाई की प्रचलित पद्यती क्या है अब हम इसका अप्तर आपको लिखाएंगे कि वस्तुवी निमाई क्या है वस्तुवी निमाई में वस्तु वे निमाई में एक वस्तु को दूसरी वस्तु दूसरी वस्तु देकर लिया जाता है यानि एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु उसे क्या कहा जाता है वस्तु वे निमाई कहा जाता है वस्तु के लिए पैसे नहीं लिये जाते थे लिये जाते हैं इसमें क्या होता है वस्तु के लिए पैसे नहीं लिये जाते हैं अगर हमें किसी वस्तु को किसी को देना है वो भी उसके बदले कोई वस्तु हमें लोटाएगा इससे क्या कहते हैं वस्तु निमाई कहते हैं वस्तु के बदले वस्तु वस्तु के बदले वस्तु ली और दी जाती है ली और दी जाती है किन्तु अब यहां पर क्या होता था ना पहले समय में लोगों के पास जो अची जगर नहीं होती थी तो उसके बदले पैसे नहीं ले जाते थे जैसे किसी वस्तु को अगर मालिया अनाज के बदले कोई दूसरी चीज दे देंगे पैसों में उसका मुलभाव नहीं होता था तो वस्तु के बदले वस्तु दी जाती थी लेकिन अब क्या है अब मुद्रा की चलन जब से पैसा आया अब मुद्रा मुद्रा का अर्थ है पैसा मुद्रा की चलन के कारण जब से पैसा आया तब से मुद्रा की चलन की कारण वर्तमान परिवेश में वस्तु का लिंदीन मुद्रा की द्वारा मुद्रा की द्वारा हुदा हुदा है विंदीन विंदीन की पजयती पैसा है पैसा है आज के समय में जो विंदीन की पजयती है वो क्या है पैसा है आज काल जो लेन दिन है उसके क्या है वो पजयती हमारी पैसे से होती पहले क्या होता था लोगों के पास पैसा नहीं होता था तो लोग क्या करते थे एक चीज के बदले दूसरी चीज दे देते थे लेकिन आज वर्तमान समय में जब से मुद्रा का प्रशलन हुआ अब क्या होता है लेन दिन जो होता है पैसों के माध्यम से होता है तो इसको हम पिर से यहाँ पे समझ लेते हैं वस्तु विनिमाई क्या है विनिमाई की प्रचलीत पद्यती क्या है वस्तु विनिमाई में एक वस्तु को दूसरी वस्तु देकर लिया जाता है वस्तु के लिए पैसे नहीं लिये जाते हैं वस्तु के बदले वस्तु ली और दी जाती है किन्तु अब मुद्रा के चलन के कारण वर्तमान परिवेश में वस्तु का लेंदेन मुद्रा के द्वारा होता है विनिमाई की पद्यती क्या है? पैसा है तो आप इन प्रश्नों को ध्यान से देखे और उनके उत्तर कॉपी में नोट कीजिए इसके बाद अगला प्रश्न है मसीनी यूग मसीनी यूग ने कितने हाथ काड़ दिये हैं? हाथ काड़ दिये हैं काड़ दिये हैं इस पंक्ती में इस पंक्ती में लेखक ने किस ब्याथा की ओर किस ब्याथा की ओर संकीत किया है संकीत किया है इस पंक्ती में लेखक ने कारिगरों लेखक ने कारिगरों की ब्याथा की ब्याथा की ओर संकीत किया है संकीत किया है की मसीनों के मसीनों के हागमन से कारिगरों के कारिगरों के हाथ का काम कारिगरों के हाथ का काम हाथ का का चिन गया है चिन गया है यनि जब से मसीन आई कारिगरों के का गया हम समापत हो गया है क्योंकि यहले कारिगर, आपने हाथ से काम करते थे मसीनों की जग Fraktion look अधायों के माद्यम से यह आगे बढ़ते हैं मानो उनके हाथ कट गई हो, मशिनों के आने से मानो ऐसा प्रतीत हो रहा है, उनके हाथ कट गई हो, मानो उनके हाथ कट गई हो, काटे गए हुँ उन कारीगरों का रोजगार उन कारीगरों का रोजगार इन पैत्रिक पूर्खों की समय से पैत्रिक काम धन्दों से ही काम धन्दों से ही चलता था इसके अलावा उन्होंने कभी कुछ कुछ सीखा भी कभी कुछ सीखा भी नहीं था परंतु मशीनी योगने उनकी रोजगार उनकी रोजगार को छीन लिया चीन लिया और उन्हें और उन्हें बेरोजगार बना दिया बेरोजगार बना दिया तो यहां पर हम इस प्रश्न को फिर से समझ लेते हैं मशीनी योगने कितने हाथ काड़ दिये हैं इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की वो संकेत किया है इसका उत्तर है इस पंक्ति में लेखक ने कारिगरों की व्यथा की और संकेत किया है कि मसीनों के आगमन से कारिगरों के हाथ का काम छिन गया है मानों उनके हाथ कट गए हों उन कारिगरों का रोजगार इन पैत्रिक काम धन्दों से ही चलता था, इसके अलावा उन्होंने कभी कुछ सीखा भी नहीं था, परंतु मसीनी युग ने उनके रोजगार को छीन लिया और उन्हें बेरोजगार बना दिया यहाँ पर इस प्रश्ण का उत्तर आपको लिखाया है, आपको प्रश्ण और इसके उत्तर को कॉपी में नोट करना है इसके बाद अगला प्रश्ण है बदलू के मन की बदलू के मन में ऐसी कौन सी ब्यथा थी? ऐसी जो लेखक से छीपी न रह सकी इसका उत्तर है बदलू लाख की चूड़ियां बेचा करता था बदलू लाख की चूड़ियां बेचा करता था परन्तु जैसे जैसे कांच की चूड़ियां परन्तु जैसे जैसे कांच की चूड़ियों का प्रचलन प्रचलन बढ़ता गया उसका ब्योवसाई ठप पढ़ने लगा अपने ब्योवसाई की यहाँ दूर्दशा बदलू को मन ही मन कचोड़ती रही कचोड़ती रही बदलू के मन में यहाँ बदलू के मन में यहाँ ब्योथा कि मसेनीयूग की मसेनीयूग की प्रभाव स्वरूप उस जैसे अनेक कारिगरों अनेक कारिगरों को बिरोजगारी और उपेक्षा का सिकार होना पड़ा है यह ब्याथा लेखक से चिपी ने रह सकी तो यहाँ पे इस प्रशन को फिर से समझ लेते हैं बदलू के मन में ऐसी कौन सी ब्याथा थी जो लेखक से चिपी न रह सकी इसका उत्तर है बदलू लाह की चुड़ियां बेचा करता था परंतु जैसे जैसे कांच की चुड़ियों का प्रचलन बढ़ता गया उसका ब्याथा ठप पड़ने लगा अपने ब्याथा की यह दुर्दसा बदलू को मन ही मन कचोड़ती रही बदलू के मन में यह ब्याथा की मसीनी युग के प्रभाव स्वरूप उस जैसे अनेक कारीगरों को बिरुजगारी और उपेच्छा का सिकार होना पड़ा है यह ब्याथा लेखक से चिपी न रह सकी तो आज हम इस भाग में आपको यहां तक के प्रशनों करा रहे हैं इसके बाद हम आपको अगले भाग में इस पाट के अन्य प्रशनों तर आपको कराएंगे